नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज इंडिया की बात में होंगे तीन मुद्दे। विपक्षी गठबंधन इंडिया के दम से हिल गई है BJP सरकार। मुद्दा नंबर दो, अप्रत्याशित देश के प्रधानमंत्री ने विपक्षी गठबंधन की तुलना आतंकवादी संगठनों से कर डाली, यह बौखलाहट क्यों? और मुद्दा नंबर तीन, गोपाल कांडा बरी, BrijBhushan Sharan Singh की बेल का विरोध नहीं, परोल पर बलात्कारी राम रहीम। पता चल रहा है कि Beti Bachao बेटी पढ़ाओ को लेकर मोदी सरकार कितनी गंभीर है। शुरुआत हम करना चाहेंगे संसद में जिस तरह का घटनाक्रम चला। जी हां, विपक्षी गठबंधन इंडिया ने पहली बार संसद के अंदर अपना दम दिखाया। नतीजा यह हुआ कि आम आदमी पार्टी संजय सिंह को पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया। नतीजा यह हुआ कि लोग जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उम्मीद कर रहे थे कि वो Manipur पर आकर अपनी बात कहें, प्रधानमंत्री नहीं आए। अब एक अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है जिसे मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है, मगर इसके मायने क्या है हम चर्चा करेंगे। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करते हैं उर्मिलेश से।
देखिए, मैं समझता हूं कि इंडिया अलायंस बनने के बाद ये भारतीय संसद का पहला सत्र है, मानसून सत्र। तो मानसून सत्र पर इंडिया अलायंस के बनने का असर तो पड़ना लाजमी था। आखिर भारतीय जनता पार्टी, केंद्र की सरकार का जो नेतृत्व है, वो कैसे सहजता से पचा जाता कि सारे विपक्षी, यहां तक कि आम आदमी पार्टी भी जिसकी बहुत सारी नाराजगी थी, ये सब एक हो गए हैं। तो मुझे लगता है ये बौखलाहट का रिफ्लेक्शन है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं।
अभिसार, इस पे मेरा मानना है कि इंडिया की तरफ से जो तीर चलाया गया वो बिल्कुल निशाने पे लगा है। इस बौखलाहट की दो बड़ी तस्वीरें हैं, संजय सिंह, उनका निलंबन और उनका जिस तरह से वहीं पर धरने पर बैठना और उनके पक्ष में लोग जुट रहे हैं, पहली तस्वीर ये। और दूसरी बौखलाहट की सबसे बड़ी तस्वीर Smriti Irani. Smriti Irani ने जिस तरह से हमला बोला और जिस तरह से अनर्गल प्रलाप किया उन्होंने, उससे लग रहा है बड़े पैमाने पर परेशानी है और दिक्कत बहुत है, दिल दुख रहा है भारतीय जनता पार्टी का। आपका क्या पंच है अभिसार इस पे?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि विपक्ष की राह बहुत आसान है। हम देख रहे हैं कि राज्यसभा के सभापति जिस तरह का बर्ताव कर रहे हैं, उनके बर्ताव पर सवाल उठ रहे हैं। मसलन जब विपक्ष जो है इंडिया इंडिया करता है तब उस पर आपत्ति है, मगर जब मोदी मोदी किया जाता है तो चेहरे पर मुस्कान। राघव चड्ढा जब सवाल पूछते हैं तो उन्हें उनकी उम्र दिखाकर उन्हें चुप कराने की कोशिश की जाती है। यानी कि मुश्किल सिर्फ सत्ता पक्ष की तरफ से नहीं है, कहीं ना कहीं राज्यसभा के सभापति या लोकसभा अध्यक्ष के आचरण पर भी, निष्पक्षता पर भी सवाल है। चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, मेरे ख्याल से उर्मिलेश जी, ये विपक्षी गठबंधन इंडिया का मास्टर स्ट्रोक है जिस तरह से अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है। हम इसका क्या होना है सब जानते हैं, मगर कम से कम मुद्दों पर प्रधानमंत्री सामने तो आएंगे। यानी कि कमाल है, Manipur पर उन्हें बोलने ही नहीं दिया जा रहा है कि नहीं साहब आप एक सौ सड़सठ में बात कीजिए, दो सौ सड़सठ में बात करने की जरूरत नहीं है, प्रधानमंत्री नहीं बोलेंगे। अरे भाई, प्रधानमंत्री को इतना बचा क्यों रहे हैं? संगोल युग के महाराजा हैं वो, इसलिए।
अभिसार, मैं समझता हूं कि जिस तरह से संसद के दोनों सदनों में भारतीय जनता पार्टी और सरकार ने एकदम तय कर लिया था कि किसी कीमत पर वह ऐसी डिबेट में Manipur को लेकर नहीं जाएगी जिससे कि वोटिंग की नौबत पैदा हो जाए, जिससे कि पूरे दिन की बहस हो। वे एक बहुत ही अल्पकालिक बहस के लिए तैयार थे जिसमें कि कुछ ही देर के लिए चर्चा होती है और उसमें हमेशा सरकार के लोग डोमिनेट करते हैं। तो जो हाउस की प्रोसीडिंग को जानने वाले लोग हैं उनको अच्छी तरह मालूम होता है कि इस तरह की बहस का कोई मतलब नहीं है डेमोक्रेसी में। दरअसल Manipur जैसे सवाल पर एक बड़ी बहस तभी संभव है जब दो सौ छिहत्तर के हिसाब से आप नियम उसके हिसाब से आप करें, ये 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 बहस कराएं।
हम्म।
और राज्यसभा की बात मैं कर रहा हूं, लेकिन उसके लिए बिल्कुल वो तैयार नहीं।
हम्म। हम्म।
तो अगर तैयार नहीं है तो उनके पीछे कारण यही था कि एक्चुअली संसद में जब कोई बोलता है, जो सदन में जब कोई बोलता है, तो आपके पास कोई न तो टेलीप्रॉम्प्टर होता है, न तो कोई आपके पास और कोई फीडबैक किसी तरह से होता है।
हम्म। हम्म।
मुश्किलात होती है। मान लीजिए कठिन सवाल पूछे जाएं, मान लीजिए ऐसे ऐसे सवाल पूछे जाएं जहां जहां पर
नहीं नहीं नहीं, मगर मोदी जी ने, एक मिनट, एक मोदी जी के पास तो इसका इलाज है ना, याद है आपको जब अडानी पर Rahul Gandhi ने लगातार हमला बोला था, तो जब प्रधानमंत्री की बारी आई थी तो अडानी शब्द नहीं निकला था मुंह से, उल्टा अपनी छाती को ठोककर एक अकेला सब पर भारी, और बस उसी सीन को गोदी मीडिया ने सबको दिखाया।
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन
एक तरफ तो ये कि प्रधानमंत्री मुद्दों से बचते हैं, दूसरा आप जो कह रहे थे, आपने देखा किस तरह से मल्लिकार्जुन खड़गे की आवाज को दबाया जा रहा है, माइक म्यूट किया जा रहा है, वही जो Rahul Gandhi के लिए किया था अब आप मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए भी कर रहे हैं।
मल्लिकार्जुन खड़गे ने अगले दिन जब ये प्रश्न उठाया किसी अन्य माननीय सदस्य ने विपक्ष के, उन्होंने इस बात पर बहुत दुख जाहिर किया, क्योंकि एक, एक तो बात माननी पड़ेगी कि वह हाउस के बहुत सीनियर मेंबर हैं, बहुत ही सीनियर मेंबर हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जितने लोग बैठे हैं आज उनमें मैं समझता हूं कि इक्का दुक्का लोग होंगे जो उतनी सीनियरिटी होगी, जो लगातार चुनाव जीतते रहे हैं और आज राज्यसभा में वो हैं। उन्होंने कहा कि मुझे दुख इस बात का हुआ कि आपने हमारा माइक बंद कर दिया।
हम्म।
और आपको याद होगा कि किसान आंदोलन को लेकर जो चल रहे थे इश्यूज, तीन किसान विधेयक को लेकर, उस वक्त भी ये स्ट्रेटजी अडॉप्ट की गई थी।
हम्म।
मैं समझता हूं कि पहले कभी भी सदन में जब से हाउस की प्रोसीडिंग लाइव है ऐसा नहीं होता था, केवल उसी स्थिति में होता था जब कोई बिल्कुल अनर्गल, असंसदीय या अमर्यादित भाषा का प्रयोग करे।
हम्म।
लेकिन अभी सरकार पर मर्यादित ढंग से टिप्पणियां करते समय भी माइक बंद किया जा रहा है,
हम्म।
लेकिन
ये
भाषा, भाषा मैं आपसे एक चीज
देखिए, लेकिन एक चीज
बहुत ही गलत है।
जानना चाहता हूं, एक मिनट।
एक चीज जो मैं इसमें जोड़ना चाहूंगी कि देखिए, सबसे बड़ी चीज चुनौती एनडीए के लिए इसलिए है कि वो चाहता है कि इंडिया अगर मुद्दा ला रहा है Manipur का, और Manipur पर BJP ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है पार्लियामेंट के भीतर, वो लगातार ये बताने की कोशिश कर रहे हैं पूरे देश को, जो सबसे ज्यादा शर्मनाक और दुखद है, खासतौर से वो वीडियो सामने आने के बाद वे बताने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको Smriti Irani ने भी कल दोहराया कि Manipur कोई अलग सी चीज नहीं है, आप कांग्रेस शासित राज्यों में जो हिंसा हो रही है उस पर चर्चा करिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जब स्टैंड पार्टी ले चुकी है और उसके मंत्री बोल रहे हैं, और वो भी वो मंत्री जिनके पास महिला कल्याण है, तो उनका स्टैंड बहुत तगड़ा है कि भाई हमने जो कहना था हम संसद के बाहर खड़ा होकर प्रधानमंत्री जी ने कह दिया।
हम्म।
संसद के प्रति प्रधानमंत्री की अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कोई जवाबदेही नहीं, दरअसल वो स्थापित कर रहे हैं।
नहीं नहीं, और एक मैं इंटरवेंशन चाहूंगा भाषा, एक मैं इंटरवेंशन यहां देना चाहूंगा। देखिए, ये लोग जो बार बार तुलना कर रहे हैं कि भाई राजस्थान पे चर्चा करो, छत्तीसगढ़ में, अरे Manipur में नरसंहार जैसे हालात हैं। Manipur में खुद मुख्यमंत्री अपनी नाकामी को स्वीकार कर रहे हैं। Manipur में एक लड़की को इस तरह से घुमाया जा रहा है और आप उस समस्या को स्वीकार नहीं कर रहे हैं। कितनी शर्मनाक है कि आप अलग अलग अपराधों को, एक जो जेनोसाइडल हालात हैं और दूसरी तरफ एक अपराध है, उनकी तुलना कर रहे हैं।
और आपके आपके खुद के विधायक, भाजपा के विधायक ऑन रिकॉर्ड इंटरव्यू देते हैं और वो कहते हैं हाँ कि कि वायलेंस में शामिल है, वो बाकायदा नाम लेकर वीरेंद्र सिंह का नाम लेते हैं कि उनकी वजह से ये स्थिति है।
हां कि हां मोदी सरकार, BJP सरकार जो है वो वायलेंस में शामिल है,
और साथ ही साथ वो इस पे भी दुख व्यक्त करते हैं कि ऐसा जो पूरा का पूरा माहौल है, केंद्र को हस्तक्षेप करना चाहिए था, वो नहीं किया।
हम्म।
मैं यहां ये जरूर रखना चाहूंगी अभी सारी जो सारा ड्रामा इस समय चल रहा है, दरअसल ये बहुत सुनियोजित प्लानिंग भाजपा की है कि Manipur पे ना चर्चा करा के, आप देखिए बिना बहस के तमाम अहम सवाल, तमाम अहम बिल वो पारित कराए जा रहे हैं और एक चीज स्थापित कर रहे हैं कि विपक्ष कुछ भी कर ले, लेकिन मैं राजा हूं, मैं संगोल युग का नेता हूं और मैं जवाब नहीं दूंगा, अगर विपक्ष चाहेगा तो बिल्कुल नहीं बोलूंगा।
हम्म। हम्म। मैं मैं ठीक है, मैं मैं एक मिसाल यहां देना चाहता हूं उर्मिलेश जी, और इस पर मैं चाहूंगा आप अपनी बात रखें कि देखिए, एक लोग हम समझ नहीं पा रहे हैं कि प्रधानमंत्री क्यों ना आए सामने।
क्योंकि देखिए, आप जानते हैं, आप वहां जो भी बोलेंगे मीडिया आपके हिसाब से नैरेटिव को सेट कर देगा, ठीक है, फिर भी आप सामने नहीं आ रहे हैं। और ऐसा नहीं कि हमारे सामने नजीर नहीं है, मिसाल नहीं है। आपको याद होगा 2012 में इसी राज्यसभा के अंदर जब हामिद अंसारी चेयरमैन थे, तब कोकराझार पर Manmohan Singh ने बाकायदा बयान दी थी, देश से अपील की थी कि र्यूमर मॉन्गरिंग मत कीजिए, इससे देश भर में हालात खराब होंगे, अपील की थी। निर्भया में सिर झुका के देश को संबोधित किया था पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh ने। यहां प्रधानमंत्री आने को तैयार नहीं है सदन के अंदर।
देखिए, पहले की जितने प्रधानमंत्री हैं, मैं तो समझता हूं कि देवगौड़ा साहब से लेकर के और गुजराल साहब, उस दौर में भी मैंने संसद कवर किया है। जब भी कोई बड़े इश्यूज उठते थे हाउस में विपक्ष की तरफ से, सभी लोग अपना बयान देते थे।
हम्म।
और बयान देना तो कोई भी मंत्री, कोई भी प्रधानमंत्री एक बहुत महत्वपूर्ण मौका समझता है अपना कि अपनी बात को हम पेश करें। ठीक है, मोदी जी की तरह Manmohan Singh एक भाषण बहुत उस तरह से नहीं देते थे जिस तरह ये भाषण देते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
एक आहिस्ता आहिस्ता किसी और शास्त्री की तरह बोलते थे, हाँ, आहिस्ता आहिस्ता बोलते थे।
टेलीप्रॉम्प्टर भी इस्तेमाल नहीं करते थे।
अपना एक एक जो पढ़े लिखे आदमी का एक दौर, एक वो है, कोई वो मास ओरेटर नहीं थे, लेकिन एक कुरेसी उनके भाषणों में होती थी।
हम्म बिल्कुल।
आपको बताऊं, एक बार एक आरोप लगा शर्म अल शेख को लेकर कि वहां पर यह शब्द क्यों यूज किया गया, डिप्लोमेसी से जुड़ा मसला था, उस पर भी डॉक्टर Manmohan Singh ने बयान दिया, जबकि वो बहुत ही जटिल प्रश्न था।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
तो मैं समझता हूं कि ये साहस बताता है, केवल छाती ठोंकने से साहस नहीं आता है, आपके शब्द जो है वो क्या अर्थ जाहिर कर रहे हैं इससे भी साहस आता है।
बिल्कुल।
लेकिन एक और बात मैं कहना चाहूंगा कि देखिए, जो कंपैरिजन किया जा रहा है राजस्थान छत्तीसगढ़ से, वो कितना बेमतलब है, कितना बेमानी है।
हम्म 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 हम्म
ये सिविल वार जैसी स्थिति है, ऑलमोस्ट सिविल वार है।
बिल्कुल वही बात हम कह रहे हैं। हाँ हाँ।
और आप राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, क्या बंगाल में क्या आप सिविल वार स्थिति देख रहे हैं?
हम्म
दुनिया में कोई ऐसा बड़ा देश नहीं है लोकतांत्रिक जहां पर इसकी चर्चा नहीं हो रही है।
हम्म बिल्कुल।
Manipur की यूरोपियन पार्लियामेंट ने डिस्कस किया, आपने हंगामा मचाया।
सही कहा। हम्म
आप ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में मसला गया, आपने हंगामा नहीं मचाया। क्यों? क्योंकि भारतीय मूल का प्रधानमंत्री वहां पर है जिससे आपके रिश्ते बड़े अच्छे हैं।
हम्म बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो अजीब बात है, अमेरिका ने जहां आप गए और वहां बड़ा खैर मकदम आपका हुआ क्योंकि भारत से आर्थिक लेन देन का मामला था, लेकिन उसी अमेरिका के वॉशिंगटन के स्पोक्स सॉरी व्हाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि भारत को कोई जरूरत हो तो हम हेल्प करने को तैयार हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अब आप सोचिए,
तो ये तमाम तमाम मुद्दे हैं। भाषा, हमने Smriti Irani को भी सुना, उनकी बौखलाहट देखी, मतलब काश ये गुस्सा महिला पहलवानों के लिए आया होता, काश ये गुस्सा गोपाल कांडा के मामले में आया होता, काश ये गुस्सा अन्य जो महिलाओं से जुड़े मुद्दे को लेकर आया होता, मगर जो एक ऑब्सेशन दिखाई देता है उनका बयान आपने सुना होगा कि क्या आप में हिम्मत थी कि Rahul Gandhi के जाते ही Manipur में जो हालात बर्बाद हो गए।
जी, क्योंकि देखिए एक बात, हाँ देखिए एक बात बहुत साफ है और जितने लोगों ने सुना, क्योंकि काफी उसको रिपोर्ट भी हुआ, Smriti Irani का जो पूरा का पूरा पुस्तक वायरल हुआ, हम्म,
ऑब्सेशन देखिए Rahul Gandhi से, ऑब्सेशन देखिए। हम्म नहीं, काफी वायरल हुआ, बाय the way viral हुआ, और यह कहा गया गोदी मीडिया द्वारा, ये देखिए दुर्गा का रौद्र रूप।
रौद्र रूप। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो रौद्र रूप उन्होंने दिखाया उससे पता चलता है कि दरअसल उनकी चिंता Manipur की महिलाएं नहीं हैं।
हम्म
और ये कहना अपने आप में इतना शर्मनाक है बतौर भारतीय महिला कि जहां पर आपके सामने वो वीडियोस हैं जिनमें नग्न परेड की कराई जा रही है, उन महिलाओं का बयान है जो उसमें नहीं, उन महिलाओं का बयान है ऑन रिकॉर्ड।
हम्म उसमें आप व्हाट अबाउटरी कर रही हैं। हम्म हम्म
इतनी हिम्मत दिखाई कि उसके बाद भी उन्होंने बयान दिया कि पुलिस शामिल थी, आपकी पुलिस शामिल थी, आपकी पुलिस ने भी क्या नहीं, मैं कह रही हूँ वो पीड़ित महिला भी बोल रही है कि मुझे सौंपा पुलिस ने।
हाँ बिल्कुल, आपका एमएलए बोल रहा है, आपके एमएलए बोल रहा है हिंसा में। हम्म हाँ बताइए।
तो ये सोचिए, ये शर्मनाक स्थिति जब है Smriti Irani जी, उस समय आपको याद रखना चाहिए कि आपकी जो मिनिस्ट्री है वो Rahul Gandhi पर बैशिंग करने या उन पर हमला करने की नहीं है, लेकिन दरअसल उनके मंत्रालय का नाम कुछ बदला बदला सा है, क्योंकि पिछले पूरे रिजीम में अगर आप देखिए चार पांच साल में उनका सिर्फ और सिर्फ निशाना Manipur है।
हम्म हम्म
और Manipur में जाके Rahul Gandhi ने जो काम किया, जिस तरह से इकलौता नेता है जो यहां से गए और एक बड़े पैमाने पे लोगों की संवेदना भी दिखाई दी थी कि लोग अटैच होना चाह रहे थे, उसको भी आप निगेटिव कैंपेन में।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मेरा मानना है कि दरअसल मोदी जी बच इसलिए रहे हैं क्योंकि बीरेन्द्र सिंह को भी बचा रहे हैं, ये मत भूलिए।
हम्म
ये पहली बार भारतीय इतिहास में है कि किसी राज्य में इतने महीने से आग लगी है और उस मुख्यमंत्री के खिलाफ एक कार्रवाई नहीं होती है, एक मंत्री एक अधिकारी नहीं हटाया जाता है, पाठ भी नहीं पढ़ाते हैं।
राजधर्म का, राजधर्म का पाठ भी नहीं पढ़ाते हैं। <laughs> 2002 में कम से कम वाजपेयी जी ने राजधर्म का पाठ तो पढ़ाया था।
तो तो देखिए आपने बिल्कुल सही कहा, दरअसल यहां पर चिंता उनको ये लग रहा है कि जो इस समय Manipur में हो रहा है 2023 में, वो 2002 में जो गुजरात में हुआ, जिस तरह से मोदी जी के नेतृत्व में 2002 में हुआ, उसी की एक छाया आपको Manipur में दिखाई देती है। इसीलिए दोनों लोग एक साथ हैं, एक दूसरे को बचाते हुए आगे चल रहे हैं।
हम्म ठीक है। उर्मिलेश जी, हमने Rahul Gandhi की बात की, क्योंकि जब यह अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा तो वो व्यक्ति जिसके एक एक शब्द से भारतीय जनता पार्टी का पूरा प्रचार तंत्र, सरकार, मंत्री हिल जाते हैं, वो नहीं होंगे वहां पर। उनकी गैर मौजूदगी में विपक्ष का जो हमला होगा विश्वास प्रस्ताव को लेकर, कितना बड़ा झटका मानते हैं आपसे?
नहीं देखिए, Rahul Gandhi होते तो ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि Rahul Gandhi इस समय विपक्ष के सबसे महत्वपूर्ण नेता हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और भारत जोड़ो यात्रा के बाद तो उनका जो इमरजेंस है उसमें निस्संदेह एक बड़ी ताकत बने हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि विपक्ष के पास अभी भी वक्ताओं की कमी नहीं है।
हम्म
स्वयं I mean Congress party की तरफ से, कुछ लेफ्ट के भी लोग और रीजनल पार्टीज के लोग, टीएमसी टीएमसी के, और टीएमसी की संख्या ज़्यादा है अपोजिशन में, second
टीएमसी की वे लोग हैं। हम्म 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 हम्म
RJD
second largest party है। आरजेडी के पास लोकसभा में नहीं है लोग, राज्यसभा में हैं लेकिन
हम्म हाँ हाँ
राज्यसभा में है।
लोकसभा में नहीं है। तो उनके पास उस तरह के जो उनके दक्ष जो वक्ता हैं, सबसे सक्षम, जैसे मनोज कुमार झा
हाँ हाँ
मनोज कुमार झा, वो राज्यसभा में।
हैं, वो राज्यसभा में लोग हैं।
राज्यसभा में।
तो मैं समझता हूं कि लोकसभा में इस पर निर्भर करेगा कि अपोजिशन Manipur के इशू को लेकर किस तरह से एक अपने हमले की, एक वैचारिक हमले की योजना कैसे बनाता है, और उसमें Rahul Gandhi बिल्कुल मौजूद रहेंगे योजनाकारों में।
हम्म
जो पार्लियामेंट्री जो अटैक है, अंदर जो बहस होगी, उसमें वो अपने इनपुट जरूर देंगे अपनी पार्टी के नेताओं को।
ठीक है ठीक है ठीक है। और Rahul Gandhi को लेकर जो बौखलाहट है उसी का परिणाम हम देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तेवर में, और यही मेरा दूसरा मुद्दा है। दूसरा मुद्दा क्या है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के सामने आते हैं और भारतीय जनता पार्टी की संसदीय दल की बैठक में कहते हैं कि ये जो इंडिया नाम है ना विपक्ष का, वो कहते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी भी, भी इंडिया था, इंडियन मुजाहिदीन में भी इंडिया था, यानी कि विपक्ष की तुलना अब आप आतंकवादी संगठन से करेंगे। एक तरफ आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं और फिर दूसरी तरफ यह बात, सबसे शॉकिंग बात यह है कि आप विपक्ष को क्रिमिनलाइज कर रहे हैं, जो इस पूरे संवाद का न्यूनतम स्तर है। भाषा, आप बताइए क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, इसमें ऐसा लगता है कि मोदी जी खुद ही भूल गए हैं कि उन्होंने क्या-क्या योजनाओं को इंडिया से स्टार्ट किया, स्टार्टअप इंडिया हो, बाकी तमाम योजनाएं, खेलो इंडिया, लेकिन उनका मकसद बहुत साफ है। वे चाहते हैं कि 2024 के चुनाव में विपक्षहीन लोकतंत्र की तरफ देश को वो बढ़ाएं, इसलिए लगातार अपना तीखा हमला कर रहे हैं। और दुख की बात है कि देश के कॉन्स्टिट्यूशन में भारत और इंडिया दोनों मौजूद है, उसमें इंडिया को आतंकी संगठनों से जोड़कर उन्होंने शर्मनाक काम किया है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
दरअसल प्रधानमंत्री ने जो बात कही है ना, वो पूरी तरह से संबोधित है अपने अंधभक्तों और अपने नफरती प्रचार तंत्र को, क्योंकि आप विपक्ष जब आप विदेश में जाते हैं तब आप वहां जाके कहते हैं India is mother of democracy, और फिर विपक्ष के बारे में इस तरह की शब्दावली, ये प्योरली दोहरे मापदंड है मेरे हिसाब से। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगे उर्मिलेश।
अभिसार, वो कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी और ईस्ट इंडिया कंपनी दोनों की स्थापना अंग्रेज लोगों ने की थी, तो क्या मोदी जी क्या मानते हैं कि महात्मा गांधी की जो कांग्रेस थी वो भी अंग्रेजों की कांग्रेस थी, या एक महज संयोग है कि अठारह सौ पचासी में किसी ने संस्था बनाई और बाद में उसको इंडियंस ने टेक ओवर किया पूरी इंडियन आत्मा के साथ?
मैं अपने दर्शकों को बताना चाहता हूं, कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दरअसल कहा क्या आपकी स्क्रीन पर, वो कहते हैं मेरे तीसरे कार्यकाल में भारत दुनिया की टॉप तीन इकोनॉमी में होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज दुनिया यह स्वीकार कर रही है कि भारत लोकतंत्र की जननी है।
आज जब हम आजादी के 75 साल पूरे होने पर अमृत महोत्सव मना रहे हैं, यह Bharat Mandapam हम भारतीयों द्वारा अपने लोकतंत्र को दिया गया खूबसूरत उपहार है। Bharat Mandapam तो खूबसूरत उपहार है, मगर आपकी जुबान से जो तमाम बातें निकल रही हैं, आपने जाने अनजाने में इंडिया का अपमान किया, मुझे लगता है भाषा।
इंडिया का अपमान किया और लोकतंत्र जिसकी वो बार बार दुहाई दे रहे हैं। जब अमेरिका जाते हैं तो एक इकलौता जो सवाल पूछा जाता है उसके जवाब में तेरह बार वो इंडिया डेमोक्रेसी की बात करते हैं। और देखिए कि भारत में विपक्ष और विपक्ष के गठबंधन को आप सीधे सीधे बिना एक मिनट के लिए सोचे कि क्या कोई लोकतंत्र संभव है बिना विपक्ष के?
हम्म
विपक्ष के बिना तो लोकतंत्र होता ही नहीं अभी सर।
बिल्कुल।
ये कौन सा काल सोच रहे हैं, अमृत काल की बात कर रहे हैं, और आप विपक्ष पर इतना क्रूएल, मतलब क्रूएल हमला है ये, बिल्कुल बेपर्दा होके हमला है कि आप उसे चाह रहे हैं कि लोगों के पास, जो आपने कहा कि भक्तगण हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज हैं, उनके जरिए जो भाषण जाता है उसमें आप जा रहा है,
हम्म हम्म बिल्कुल, क्योंकि उनकी राजनीति उसी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से चलती है भाषा।
चलती है। और आप देखिए कि चुनाव के समय तो गृह मंत्री Amit Shah जी ने भी कसाब की बात की थी और तमाम इस तरह की तुलनाएं थी, लेकिन बतौर प्रधानमंत्री आप सीधे सीधे कह रहे हैं कि विपक्ष का गठबंधन, दरअसल ये नाम यहां यहां है, जबकि हम सब जानते हैं कि इंडिया का नाम, मतलब आज की तारीख में ऐसा लग रहा है जो असम के मुख्यमंत्री ने किया कि इंडिया हटा दिया अपने में से, Twitter हैंडल में से, अपने उसमें से हटा दिया, तो मुझे लग रहा है क्या भाजपा ये सोच रही है कि अब वो इंडिया का नाम लेगी ही नहीं, सिर्फ भारत भारत करेगी, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा भी है वहां पर।
बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म ठीक है। हम्म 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 ठीक है। हम्म हम्म उर्मिलेश जी, उर्मिलेश जी, मुझे लगता है जिस तरह से Rahul Gandhi के राजनीतिक वजूद का अपराधीकरण करना, उन्हें क्रिमिनलाइज करना, पहले तो आप मजाक उड़ाते रहे, मगर जब वो व्यक्ति अपनी राजनीतिक उपस्थिति दर्ज करा रहा था तब आपने लगातार उसे क्रिमिनलाइज किया। अडानी पर उन्होंने टिप्पणी की, अचानक फिर वो जो पूरा डेफेमेशन वाला मामला जो है सक्रिय हो जाता है, दो साल की सजा मैक्सिमम सुनाई जाती है। मुझे लगता है जो राहुल को क्रिमिनलाइज किया गया था और अब विपक्ष के बारे में ये शब्दावली, ये ये दोनों चीजें एक डोर से बंधी हुई हैं जो इस सरकार की सोच को बतलाती हैं।
आप सही कह रहे हैं, क्योंकि देखिए क्रिमिनल जो आ, ये ये मानहानि वाला जो मामला है जिस प्रावधान के तहत उनको दो साल के लिए सजा दिलाई गई या दी गई माननीय कोर्ट द्वारा, तो ये दुनिया के इतिहास में किसी डेमोक्रेटिक कंट्री में ऐसा हुआ नहीं है कि किसी नेता को, खासकर बड़े नेता को पार्टी के, आप मानहानि के मामले में दो साल की कैद, दो साल की सजा दें जिससे कि उसकी मेंबरशिप ही चली जाए।
हम्म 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 हम्म
एक तो ये बात।
हम्म
दूसरी बात कि इस सरकार ने और इस पार्टी ने आतंकवाद से जो जोड़ा विपक्ष को, ये इतना ज़्यादा हास्यास्पद है कि इसको मैं यही कह सकता हूं कि आप सही को गलत और गलत को सही कहना शुरू कर दें।
हम्म हम्म
आप जैसे कहें कि ईश्वर राक्षस है और राक्षस ईश्वर है।
हम्म हम्म
उदाहरण के तौर पे मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं क्योंकि कांग्रेस पार्टी से आपकी असहमति हो सकती है, उसकी आलोचना आप कर सकते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेता, बड़े नेता आतंकवाद के सबसे अधिक शिकार इस देश में हुए हैं और कुछ रीजनल पार्टीज के नेता हुए हैं जहां पर एक जमाने में बहुत ज़्यादा आतंकी गतिविधियां थीं, जैसे कश्मीर।
हम्म बिल्कुल। हम्म।
कश्मीर में एनसी के नेता, नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता, पीडीपी के नेता और कांग्रेस के नेता और लेफ्ट के भी नेता बहुत मारे गए हैं।
बिल्कुल।
आप यहाँ तो देख सकते हैं महात्मा गांधी मारे गए एक टेररिस्ट द्वारा, जो हिंदुत्व टेररिस्ट जिसको आप कह सकते हैं, या हिंदुत्वीकरण से जिसका दिमाग विषैला कर दिया गया हो, ऐसा कोई एक व्यक्ति था, वो भी वो भी एक बिल्कुल सिरफिरा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिसका अब अभिनंदन भी हो रहा है
बिल्कुल। हाँ
सही बात है।
देश में।
हाँ हाँ। और दूसरा, इसके बाद आप देखिए इंदिरा गांधी को भी मारा गया टेररिस्ट एक्टिविटीज में, राजीव गांधी को कैसे मारा गया हम सब जानते हैं कि उसके पीछे कौन लोग थे।
हम्म हम्म हम्म।
तो एक ऐसा परिवार, एक ऐसी पार्टी जिसमें अनेक लोग, हम तो जिस समय पंजाब में पोस्टेड थे हिंदुस्तान के करस्पॉन्डेंट के तौर पे, उस वक्त वहां एक चीफ मिनिस्टर कांग्रेस के मार डाले गए पंजाब में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो I mean असंख्य लोग।
बिल्कुल। यानी कि BJP चाहती है तमाम चीजों को भूला जाए। मैं अपने दर्शकों को कुछ मिसाल देना चाहता हूं, क्योंकि प्रधानमंत्री ने जो ये अनर्गल बात कही ना, वाहियात कहना चाहूंगा, ऐसे कड़ा शब्द है, क्षमा चाहूंगा, मगर मीडिया सवाल पूछने के बजाय क्या कर रहा था आपके स्क्रीन पर, यह देखिए। पेन किलर पत्रकारिता की मिसाल, इंडिया अंग्रेजों की भी कंपनी थी, इंडिया वर्सेस इंडिया मुजाहिदीन कौन सही, ये देखिए इस तरह की बहस हो रही है। फिर देखिए विपक्ष के इंडिया पर सबसे बड़ा वार, इंडिया तो मुजाहिदीन में भी है, राहुल ममता का इंडिया मोदी ने धो दिया, नरेंद्र मोदी का पलटवार गेम चेंजर या बैकफायर, सवाल पब्लिक का।
धो दिया,
और यही नहीं दोस्तों, रिपब्लिक ने तो यह तक कहा मोदी ने ठोक दिया।
ठोक दिया। हम्म हम्म।
ये देखिए साहब, ये है हमारा मीडिया। ये मीडिया तो <laughs> क्या कहें, मतलब
मतलब मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को दरअसल अमित मालवीय जी को छुट्टी दे देनी चाहिए, क्योंकि BJP IT cell जो नहीं कर पाता, नहीं मैं कह रही हूँ, नहीं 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 वो नहीं जो कर पा रहे हैं, मतलब ये सारी चीजें वो नहीं बोल पाए तो ये तमाम मुख्य धारा के ठोक दिया, ठोक दिया, धो दिया और सबक सिखा दिया।
हम्म हम्म नहीं, वो तो वैसे ही निहायत ही नालायक आदमी है, उनकी जगह मेरे ख्याल से इन्हीं को लगाया जाए। हाँ हाँ, मतलब कमाल है, ठोक दिया मोदी ने, ठोक दिया।
यानी इंडिया शब्द से जितने बड़े पैमाने पे उनको झटका लगा है। देखिए, एक हमें यह भी समझना चाहिए, जो साइकी है वो दरअसल ये है कि उनको लग रहा है कि इंडिया पर जो कब्जा कर लिया, भारत जोड़ो यात्रा करके, भारत जोड़ो यात्रा भी कांग्रेस के पास हो गई और यहाँ इंडिया को लेकर इंडिया भी आपने अपने पास कर लिया है।
हम्म हम्म हम्म
तो इंडिया को लगातार डिसोन करना या ये बताना कि इंडिया किसी लायक नहीं है, पहला भाषण आपको याद होगा जो उन्होंने दिया था कि ये करप्ट लोगों की जगह, लेकिन करप्शन से काम नहीं चला, क्योंकि सबसे ज्यादा, क्योंकि सीबीआई और ईडी के बाद वॉशिंग मशीन जो BJP की है, सबसे ज्यादा करप्ट उन्हीं के सामने आ, आगे बैठे हुए थे।
हम्म हम्म अब आतंकवाद जोड़ दो। हम्म हम्म
इसलिए अब लगातार एक लोगों के दिमाग में जो परसेप्शन बनाने वाली इंडस्ट्री है, जिसका जिक्र आप मीडिया के तौर पे कर रहे हैं अभी सर, वो ये बताना चाह रहा है कि दरअसल ये गठबंधन आतंकवादी, और मैं यहां एक और जिक्र करना चाहूंगी कि एक रैली होती है केरल में, मुस्लिम लीग की रैली होती है और उसके बारे में जो खबर आती है, मतलब तमाम तरह की फर्जी खबरें कि देखिए ये है एंटी इंडिया एक्टिविटी, इसी को Rahul Gandhi बोल रहे थे कि ये बहुत अच्छा है, सेकुलर है।
ठीक है। हम्म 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 हम्म। सेक्युलर है, हाँ हम्म हम्म।
तो पूरा पूरा कैंपेन असल में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में यही मीडिया चला रहा है और अवधारणा बना रहा है कि इंडिया आतंकी और भ्रष्ट है।
ठीक है ठीक है ठीक है। तो एक तरह से हम देख सकते हैं कि एनडीए में <laughs> अगर आप विपक्ष को भ्रष्ट बता रहे हैं तो उसी एनडीए में पूरी एक फहरिस्त है। और अब बारी है अपने तीसरे मुद्दे की। इस हफ़्ते एक बड़ी खबर सामने उभर कर आई, गोपाल कांडा, जो कि हरियाणा लोकहित पार्टी के प्रमुख थे, और ये ना भूलें, वो जो 38 दल जिसको लेकर छाती ठोक रहे थे जेपी नड्डा साहब, उन 38 दलों में गोपाल कांडा भी शामिल हैं, उन्हें अदालत ने बरी कर दिया। मामला क्या था? गीतिका शर्मा, एयर होस्टेस गीतिका शर्मा का सुसाइड, उन्होंने बाकायदा अपनी सुसाइड नोट में गोपाल कांडा का नाम लिया था। परिवार इतना परेशान हो गया कि कुछ दिनों बाद गीतिका शर्मा की मां ने भी आत्महत्या कर ली, वो बरी हो गए। और ये ना भूलें, दिल्ली पुलिस ने BrijBhushan Sharan Singh के बेल का विरोध तक नहीं किया। ये कहीं ना कहीं बतला रही है कि Beti Bachao को लेकर यह सरकार कितनी गंभीर है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँ भाषा।
अभिसार, आपने जो कहा उसमें एक और नाम राम रहीम, जिसको पैरोल पे पैरोल मिल रही है, और ये सारे लोग दरअसल भारतीय जनता पार्टी के पोस्टर बॉय हैं। वे बताने के लिए कि मोदी सरकार का बेटी पढ़ाओ Beti Bachao का नारा कितना खोखला है, कितना महिला विरोधी है। जो बलात्कारी संस्कृति है, जो बलात्कारियों को माला पहनाई जाती है और मिठाई खिलाई जाती है, ये शर्मनाक घटना है जो हमारे चारों तरफ घटित हो रही है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भाजपा नारा देती है Beti Bachao. मुझे लगता है जब ये Beti Bachao ये कहते हैं, इनका मतलब है भारतीय जनता पार्टी से Beti Bachao. और यही नहीं, मैं यह भी कहना चाहूँगा कि आजाद भारत के इतिहास में महिलाओं के हितों को लेकर इतनी हॉस्टाइल कोई सरकार नहीं रही, क्योंकि धर्म के नाम पर, मोदी जी की अस्मिता बचाने के नाम पर महिला अधिकारों को रौंदा जा रहा है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगे उर्मिलेश।
देखिए, जहाँ तक गोपाल कांडा कांड जो है और राम रहीम का मामला है, ब्रजभूषण सिंह का मामला है, इसमें कोई दो राय नहीं अभिसार कि ये सारे जो इश्यूज हैं वो बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार कितनी असंवेदनशील है, बल्कि बिल्कुल होस्टाइल है। अभी ब्रजभूषण सिंह के मामले में भी उन्होंने चैलेंज नहीं किया, पिटीशन नहीं दिया ऊपर की कोर्ट में, अदालत में नहीं दस्तक दी। और अभी जो जानकारी मिल रही है कि गोपाल कांडा के मामले में भी वही रवैया अख्तियार किया जा रहा है। उसके भाई ने ये आरोप लगाया है, अपील की है कि सरकार जल्दी से जल्दी हायर कोर्ट में जाए।
भाषा, आप जानते हैं कई जो प्रचार तंत्र के छोटे मोटे नफरती चिंटू हैं वो कह रहे हैं कि भाई गोपाल कांडा को तो अदालत का फैसला आया है, परोल अदालत का फैसला है, मगर यही गोपाल कांडा आपके उन अड़तीस दलों में शामिल थे। इतने दिनों तक आपने दूरी बनाए रखी थी गोपाल कांडा के लिए, मगर ये पॉलिटिकल पार्टी इतनी स्वार्थी है, राजनीतिक स्वार्थ इनका चरम पर है कि आप गोपाल कांडा का समर्थन लेना चाहते हैं किसी भी कीमत पर।
जी। हाँ।
ये हैं कलयुग के चाणक्य।
हाँ, ये है कलयुग के चाणक्य जो दुर्योधन को ही सबसे बड़ा नेता बना रहे हैं। क्योंकि आप देखिए कि गोपाल कांडा हो, BrijBhushan Sharan Singh हो, या फिर जो पूरा का पूरा मामला Manipur का भी है अभी सार, ये सारा मामला जुड़ा हुआ है महिलाओं के शरीर पर हिंसा का, गलत इस्तेमाल का, यौन हिंसा का।
हम्म हम्म अंकिता भंडारी को आप भूल गए क्योंकि एक
हाँ।
जी
भारतीय जनता पार्टी के नेता के बेटे पर आरोप था और आरोप यह था कि उस बेचारी लड़की पर जबरदस्ती करे कि वो एक रूम में जाए, रात बिताए एक व्यक्ति के साथ, और वो भी हाँ।
जी, लेकिन और आप देखिए, अब यहां देखिए कि ये जो आयरनी है, ये जो विडंबना है, आपने तीन नाम लिए, इन तीनों लोगों ने, राम रहीम हो, गोपाल कांडा हो या BrijBhushan Sharan Singh, इन तीनों ने हिंदू बेटियों का अपमान किया, यौन हिंसा उनके ऊपर की।
हम्म।
यहां पर उनका हिंदू गौरव नहीं जागता, क्योंकि यही लोग हैं, यही सारी ब्रिगेड है जो लव जिहाद का फर्जी मामला बनाकर नफरत फैलाती है।
हम्म
असल क्या है कि ये जो बलात्कारी संस्कृति वाले हैं, ये कठुआ गैंग रेप में भी रेपिस्ट के पक्ष में खड़े होते हैं, बिल्किस में भी जो बलात्कारी है और हत्यारा है उसे माला पहनाते हैं और मिठाई खिलाते हैं।
हम्म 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 हम्म
ये पूरा का पूरा जो वितान है, ये मनुस्मृति को जो लाना चाह रहे हैं कि बलात्कार करना अधिकार है।
हम्म
ये सारे बलात्कारी, गोपाल कांडा की फोटो देखिए, फूलों से लदा हुआ वो शख्स है, हाथ जोड़ रहा है।
हम्म हाँ।
BrijBhushan Sharan Singh को देखिए, जेल में जाता है। दिल्ली पुलिस जो तमाम लोगों का, और सोचिए, हाँ आयरनी देखिए कि
अच्छा, बाय द वे वो Manipur पर टिप्पणी कर रहे थे, विडंबना देखिए, BrijBhushan Sharan Singh Manipur पर टिप्पणी कर रहे थे।
Manipur पे, और मुझे तो लग रहा था कि संसद में अगर बहस होगी तो हो सकता है भाजपा उसी को खड़ा कर दे Manipur पे महिलाओं के ऊपर बोलने के लिए।
हम्म हम्म
तो ये एक बड़ा जबरदस्त अमृतकाल मोदी जी ने पैदा किया है कि ये तमाम बलात्कारी यौन शोषण के आरोपी ही ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के।
हम्म ठीक है, ठीक है। आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा यहां पर उर्मिलेश जी, आजाद भारत के इतिहास में कम से कम जब से मैंने राजनीति का अध्ययन किया है, महिला सुरक्षा का इस कदर मजाक तो आज तक नहीं देखा मैंने। आपको याद होगा निर्भया के दौरान भी प्रधानमंत्री देश के सामने आते हैं, उस वक्त के प्रधानमंत्री सिर झुकाकर अपनी बात रखते हैं। निर्भया के परिवार की कितनी मदद की थी Rahul Gandhi ने, और दिल्ली पुलिस ने उन पांच गुनाहगारों को रिकॉर्ड टाइम में पकड़ा था। मुझे तो डर यह है कि अगर आज निर्भया होता तो वो जो पांच गुनाहगार थे, बलात्कारी हत्यारे थे, उनकी जाति, उनके धर्म पर डिबेट हो रहे थे न्यूज चैनल्स में।
और उनको फांसी भी नहीं मिलती। मुझे इस बात की आशंका और डर है, यह फर्क आया है।
देखिए, राजनीति और मीडिया का स्तर इतना अभिसार गिरा है, इतना गिरा है मौजूदा रिजीम में कि जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती है। राम रहीम साहब जो हैं, इनके हरियाणा में बहुत बड़े पंजाब में एसेट्स हैं।
हम्म हम्म
जब कभी पंजाब हरियाणा में चुनाव आता है इनको अचानक एक पेरोल मिल जाती है। <laughs> यहाँ तक कि बाई इलेक्शंस में और लोकल बॉडीज इलेक्शन में भी इनको वहाँ पर पेरोल मिली है।
हम्म
आप डेट देख लीजिए इनके पेरोल की, ढाई साल में पांच पेरोल कोई साधारण बात नहीं है।
हम्म सात सात मेरे ख्याल सात हुई है, ढाई साल में सात हुए हैं।
I think पांच है, संभवतः पांच है, देख लीजिए कंफर्म।
हम्म हम्म हाँ ठीक है, नहीं ठीक है वो।
और मैं आपको बता दूं कि इस देश में अनेक ऐसे लोग हैं जो इंटेलेक्चुअल हैं, बड़े राइटर हैं और और जर्नलिस्ट हैं, वे जेल में हैं, आपराधिक मामलों में नहीं है।
हम्म
जिन्होंने रेप और बलात्कार हत्या नहीं की है।
नो नो, उनका यह है कि राजनीतिक मामलों में है, उनका है कि इन्होंने स्टेट पर सवाल उठाया है, इन्होंने दमन अत्याचार पर सवाल उठाया है, उनको एक बार जमानत नहीं मिलती, एक बार पेरोल नहीं मिलती और लगातार उनको जेल में रखा जा रहा है और जेल में भी उनके खिलाफ हिंसा कराई जा रही है।
हम्म हम्म हम्म
स्टैन स्वामी जैसा आदमी चौरासी साल पचासी साल की उम्र में जेल में ही उनकी डेथ हो गई।
दम तोड़ देते हैं, बिल्कुल।
अब आप कल्पना कीजिए, तो ये पूरा का पूरा सिस्टम, मैं केवल राजनेताओं की बात नहीं कर रहा हूं, हमारा पूरा सिस्टम कितना क्रूएल हो गया है, इनसेंसिटिव, इनह्यूमन हो गया है।
हम्म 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 ठीक है। हम्म
लेकिन मीडिया के जरिए, मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए, खासकर टीवी पुरम के जरिए गलत को सही ठहराने का पूरा एक अभियान छेड़ दिया गया है और उसमें सरकार कप्तान है इस पूरे अभियान की।
हम्म ठीक है। चलिए, बहुत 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 शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा। और भाषा ने एक बहुत वाजिब बात कही। उन्होंने कहा ये जो चल रहा है ना महिलाओं के खिलाफ अपराध और उसको जायज ठहराना और उसे जायज ठहराया जाता है मोदी जी की इज्जत बचाने के लिए या धर्म के नाम पर, जिस तरह से बिल्किस बानो के साथ खुला जो है नाइंसाफी हो रही है। जो वाजिब बात यहां भाषा ने कही कि कहीं ना कहीं एक मनुस्मृति की सोच का एक्सटेंशन है, जहां पुरुषार्थ के लिए आप किसी भी तरह के अपराध को अंजाम दीजिए, चाहे वो बलात्कारी क्यों ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब इंडिया की बात में हमारे साथ जुड़े। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।